प्रिया, तुम इन तीलियों के साथ क्या कर रही हो? मैं इन तीलियों की सहायता से अलग-अलग तरह की आकरतियां बना रही हूँ. देखो, मैंने एक समानतर चतुर्भुज बनाया है. ये तो अच्छा है. क्या आप तो मैं त्रिभुज बना सकती हो? हाँ, मैं बना तो सकती हूँ, पर अब मेरे पास सिर्फ दो तीलियां बची है. कोई समस्या नहीं, तुम अब भी एक तरिभुज बना सकती हो? लेकिन कैसे? ये तीलियां मुझे दो. देखो, अब दोनों आकरतियों का आधार एक ही है. हाँ, ये तो बहुत आसान था. आओ, इस अध्याय में हम ऐसी ही और भी आकरतियों के बारे में जानते हैं. उद्देश्य इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे. एक ही आधार पर तथा एक ही समानतार रेखाओं के बीच की आकरतियां बनाना. एक ही आधार पर तथा एक ही समानतार रेखाओं के बीच के त्रिभुजों को समझना. समानतार चत्रिभुजों और त्रिभुजों के क्षेत्रफल से सम्मंदित प्रामयों को सिद्ध करना. समानतार चत्रिभुजों और त्रिभुजों के क्षेत्रफल से सम्मंदित हुदारणों को हल करना. परिभाशाएं किसी भी समतल क्षेत्र के विस्तार अथवा उसकी माप को उस क्षेत्र का क्षेत्रफल कहते हैं. और क्या आप जानते हैं कि समतल क्षेत्र क्या है? वह उसी आकृती का सम्तल क्षेत्र कहलाता है। दो सर्वांग सम आकृतियों के क्षेत्रफल समान होते हैं, लेकिन समान क्षेत्रफल वाली आकृतियां सर्वांग सम हों यह आवश्यक नहीं है। किसी आकृती के क्षेत्रफल को AR से भी दर्शाया जा सकता है। उधारण के लिए त्रिभुज ABC का अक्षेद्रफल के स्थान पर AR ABC भी लिखा जा सकता है एकी ही आधार पर बनी आकृतिया इस आकृति की ओर देखे यहां दो आकृतिया हैं एक आयत ABCD और एक समांतर चत्रभुज CDEF अब हम देख सकते हैं कि दोनों आकृतियों में आधार CD उभैनिश्ट है ठीक इसी तरह इस आकृति में त्रिभुज ABC और त्रिभुज BCD एक ही आधार BC पर स्थित है अब इस आकृति को देखें इसमें एक त्रिभुज ECD और एक समांतर चत्रभुज ABCD दोनों एक आधार यानि CD पर स्थित हैं एक आधार और एक ही समांतर रेखाओं के बीच की आकृतियां अब इस आकृति की ओर देखें हम देख सकते हैं कि समांतर चत्रभुज ABC तथा समांतर चत्रभुज ABFT में आधार AB उभैनिष्ट है इसलिए हम कह सकते हैं कि दोनों समांतर चत्रभुज A की ही आधार AB पर तथा A की ही समामतर रेखाऊं AB तथा CF के बीच इस्तित हैं। ठीक इसी तरह इस जित्र में ADB तथा ACB दोनों त्रिभुज A की ही आधार AB पर तथा A की ही समामतर रेखाऊं AB तथा DC के बीच स्तित हैं। इसलिए दो आकृतियां यदि एक ही आधार परिस्थित हैं और उभैनिश्ट आधार के सम्मोकिस्थित उनके शीर्ष एक ऐसी रेखा परिस्थित हैं जो आधार के समानतर हैं तो वो आकृतियां एक ही आधार और एक ही समानतर रेखाओं के बीच की आकृतियां की जिस्थित समानतर चतरभुज. प्रमय एक ही आधार और एक ही समानतर रेखाओं के बीच जिस्थित समानतर चतरभुजों के क्षित्रफल समान होते हैं. आईए इस प्रमय को सिध्ध करें. दिया गया है दो समानतर चतरभुज A, B, E, C और A, B, F, D जो एक ही आधार A, B तथा एक समानतर रेखाओं A, B और C, F के बीच इस्थित हैं. हमें ये सिद्ध करना है कि A, B, E, C का चित्रफल बराबर है A, B, F, D के चित्रफल के. त्रिभुज A, D, C और त्रिभुज B, E, F में कोण A, C, D बराबर है कोण B, E, F के. क्यूंकि ये समानतर रेखाओं A, C, सरवांगसम, B, E तथा त्रियक रेखा C, F के संगत कोण हैं. इसे समीकरण एक से चिन्हित कीजिए. कोण A, D, C बराबर है कोण B, F, E के. क्यूंकि ये समानतर रेखाओं A, D, सरवांगसम, B, F, तथा त्रियक रेखा C, F के संगत कोण हैं. इसे समीकरण दो से चिन्हित कीजिए. इसलिए त्रिभुज के कोण योगण के अनुसार, कोण C, A, D, बराबर है कोण E, B, F, के. इसे समीकरण तीन से चिन्हित कीजिए. साथ ही, A, C, बराबर है B, E, के. ये समानतर चतरभुज A, B, E, C की सम्मुग भुजाएं हैं. इसे समीकरण 4 से चिन्हित कीजिए. इसलिए A, S, A, नियम द्वारा समीकरण 1, 3, 4 का प्रियोग करते हुए त्रिभुज A, D, C और त्रिभुज B, E, F सर्वांगसम हैं. जोगी सर्वांगसम आगरितियों के क्षित्रफल समान होते हैं, इसलिए A, D, C का क्षित्रफल बराबर है B, E, F के क्षित्रफल के. इसे समीकरण 5 के रूप में चिन्हित कीजिए. अब A, B, E, C का क्षित्रफल बराबर है A, D, C के क्षित्रफल जमा A, B, E, D के क्षित्रफल के हम जानते हैं कि A, D, C बराबर है B, E, F के इसलिए हम इसे इस तरह प्रमय का विलोम अब हम सिद्ध कर चुके हैं कि A की ही आधार और A की ही समानतर रेखाओं के बीच इस्थित समानतर चत्रफुजों के क्षित्रफल समान होते हैं इस प्रमय का विलोम भी सत्य है जिसके अनुसार A की ही आधार परिस्थित समान क्षित्रफल वाले समानतर चत्रभुज एक ही समानतर रेखाओं के बीच इस्थित होते हैं। उधारण यदि एक समानतर चत्रभुज और एक त्रभुज एक ही आधार और एक ही समानतर रेखाओं के बीच इस्थित हैं, तो सिद्ध कीजिए कि समानतर चत्रभुज उसी त्रभुज जैसे दो त्रिभुजों से पना होता है। मान लेते हैं कि एक उभयनिष्ट आधार BC पर और एक ही समानतर रेखाऊं, A, E और BC के बीज समानतर चत्रभुज ABCD और एक त्रभुज EBC इस्थित है। अब सिद्ध करते हैं कि समानतर चत्रभुज ABCD त्रिभुज EBC जैसे दो त्रिभुजों से बना है। रचना रेखा AC खीचिये चुकि विकन AC समानतर चत्रभुज को दो पराबर भागों में बाट रही है। इसलिए समानतर चत्रभुज ABCD त्रिभुज ABC से दुगना है। किन्तु त्रिभुज ABC और EBC, A की ही आधार BC और A की ही समानतर रेखाओं AE और BC के बीज इस्थित हैं। इसलिए वह दोनों समान हैं। इसलिए समानतर चत्रभुज ABCD त्रिभुज EBC जैसे दो त्रिभुजों से बना है। इती सिथम एक समलंब ABCD है जिसमें AB सरवांग सम है DC के। विकन AC और BD एक दूसरे को ओपर काटते हैं। सिद्ध कीजे कि त्रिभुज AOD का क्षित्रफल त्रिभुज BOC के क्षित्रफल के बराबर है। हल यह देखा जा सकता है कि त्रिभुज DAC और त्रिभुज DBC एक ही आधार DC पर और एक ही समानतर रेखाऊं AB और CD के बीच स्थित हैं। इसलिए त्रिभुज DAC का क्षित्रफल बराबर है त्रिभुज DBC के क्षित्रफल के। अर्थात त्रिभुज DAC का क्षित्रफल घटा त्रिभुज DOC का क्षित्रफल बराबर त्रिभुज DVC का क्षित्रफल घटा त्रिभुज DOC का क्षित्रफल और इस प्रकार त्रिभुज AOD का क्षित्रफल त्रिभुज BOC के क्षित्रफल के बराबर है। एकी ही आधार तथा एकी ही समानतर रेखाओं के बीच इस्थित त्रिभुज। प्रमाएं, एकी ही आधार या बराबर आधारों और एकी ही समानतर रेखाओं के बीच इस्थित त्रिभुजों के खित्रफल समान होते हैं। दिया गया है, एक ही आधार BC और एक ही समांतर रेखाओं BC तथा ED के बीच स्थित दो त्रिभुज ABC और DVC हैं। सुधिक करना है, त्रिभुज ABC का क्षित्रफल बरावर है, त्रिभुज DVC के क्षित्रफल के। रचना, B से होते हुए CA के समांतर, E पर बनी DA को काटती हुई, BE खिंचिये, और C से होते हुए BD के समांतर, F पर बनी AD को काटती हुई, CF रेखा खिंचिये। उपत्ति, निर्मान के अनुसार हमारे पास दो समांतर रेखाएं BE और CA हैं। और BC EA के समांतर है, ये हमें दिया गया है। इसलिए चत्रफुज BC AE एक समांतर चत्रफुज है, ठीक इसी तरह BC FT B एक समांतर चत्रफुज है। अब समांतर चत्रफुज BC AE तथा समांतर चत्रफुज BC FT एक ही आधार BC तथा एक ही समांतर रेखाओं BC तथा AD के वीज इस्थित हैं। इसलिए समांतर चत्रफुज BC AE का क्षित्रफल बराबर है, समांतर चत्रफुज BC FT के क्षित्रफल के, इसे समीकरण एक से चिन्नित कीजिए। हम जानते हैं कि समांतर चत्रफुजों के विकर्ण उसे बराबर क्षित्रफुज वाले दो त्रिभुजों में बाणतेते हैं। इसलिए तिर्भुज DBC का क्षित्रफल बराबर होगा समानतर चत्रभुज BCFT के क्षित्रफल के आधे के, इसे समीकरण 2 से चिन्हित कीजिए. और तिर्भुज ABC का क्षित्रफल बराबर है समानतर चत्रभुज BCAE के क्षित्रफल के आधे के इसे समीकरण 3 से चिनित कीजिए अब समीकरण 1 से समानतर चत्रभुज BCAE का क्षित्रफल बराबर है समानतर चत्रभुज BCFD के क्षित्रफल के उधारण एक तिर्भुज ABC में E माधिका AD का मध्य बिंदु है सिथि कीजिए कि तिर्भुज BED का क्षित्रफल बरावर है एक बटे चार तिर्भुज ABC के क्षित्रफल के हल दिया गया है AD तिर्भुज ABC की माधिका है इसलिए यह तिर्भुज ABC को बरावर क्षित्रफल वाले दो तिर्भुजों में बांटेगा इसलिए तिर्भुज ABD का क्षित्रफल बरावर है तिर्भुज ACD के क्षित्रफल के इसके अनुसार त्रिभुज A, B, D का क्षित्रफल पराबर है एक बटे दो त्रिभुज A, B, C के क्षित्रफल के इसे समीकरण एक से चिन्नित करें त्रिभुज A, B, D में A, D का मत्विंदू E है इसलिए B, E मातिका है इसलिए त्रिभुज B, E, D का क्षित्रफल पराबर है त्रिभुज A, B, E के क्षित्रफल के अर्थात त्रिभुज B, E, D का क्षित्रफल पराबर है एक बटे दो त्रिभुज A, B, D के क्षित्रफल के अर्थात समीकरण एक के अनुसार त्रिभुज BED का क्षित्रफल बराबर है एक बटे दो गुणा एक बटे दो त्रिभुज ABC के क्षित्रफल के जिससे यह सिद्ध होता है कि त्रिभुज BED का क्षित्रफल बराबर है एक बटे चार त्रिभुज ABC के क्षित्रफल के चिद्ध करिए कि किसी समानतर चत्रभुज के विकर्ण उसे बराबर क्षित्रफल वाले चार त्रिभुजों में विभाजित कर देते हैं हल हम जानते हैं कि समानतर चत्रभुज के विकर्ण एक दूसरे को समदुई भाजित करते हैं इसलिए O, A, C और B, D का मथिपिन्दु है त्रिभुज A, B, C में B, O माथिका है इसलिए या इसे बराबर क्षित्रफल वाले दो त्रिभुजों में विभाजित करेगा इसलिए त्रिभुज AOB का क्षित्रफल बराबर है, त्रिभुज BOC के क्षित्रफल के, इसे समीकरण 1 से चिहनित करें त्रिभुज BCD में CO माथिका है इसलिए त्रिभुज BOC का क्षित्रफल बराबर है, त्रिभुज COD के क्षित्रफल के, इसे समीकरण 2 से चिहनित कीजिए ठीक, इसी तरह त्रिभुज COD का क्षित्रफल बराबर है, त्रिभुज AOD के क्षित्रफल के, इसे समीकरण 3 से चिहनित करें समीकर्ण एक, दो और तीन से हमें ये पता चलता है कि त्रिभुज A और B का क्षेत्रफल पराबर है त्रिभुज B और C के क्षेत्रफल के जो की पराबर है त्रिभुज C और D के क्षेत्रफल के जो की पराबर है त्रिभुज A और D के क्षेत्रफल के इसलिए यह सित हुआ कि किसी समानतर चत्रभुज के विकर्ण उसे बराबर क्षित्रफल वाले चार त्रिभुजों में विभाचित कर देते हैं क्या आप जानते हैं? सिकंद्रिया के हीरोन एक्षताबदी ईसा पूर्व ने त्रिभुज के क्षित्रफल के सूत्रगी खोच की थी गणित के तिहास में वह सबसे अधिक इसी सूत्र के कारण जाने जाते हैं जिसका नाम उनहीं के नाम पर है सारांश आएए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में तोहराएं किसी आकरिती का क्षित्रफल वह संक्या किसी काई में है जो उस आकरिती के अंदर आने वाले समदल को दर्शाती है दो सरवांग सम आकरितियों के क्षित्रफल बड़ाबर होते हैं लेकिन इस कथन का विलोम भी सही हो ये आवशक नहीं है। दो आकृतियां यदि एक इही आधार परिस्थित हैं और उभै निश्थ आधार के सम्मुग स्थित उनके शीर्ष एक एसी रेखा परिस्थित है जो आधार के समानतर हैं, तो वो आकृतियां एक इही आधार और एक इही समानतर रेखाओं के बीच की आकृतियां कहलाएंगी एकी आधार या बराबर आधारों और एकी ही समानतर रेखाओं के बीच स्थित समानतर चत्रभुजों के क्षित्रफल बराबर होते हैं एक ही आधार या बराबर आधारों पर इस्थित समान क्षित्रफल वाले समानतर चत्रभुज एक ही समानतर रेखाओं के बीच स्थित होते हैं एक ही आधार या बराबर आधारों और एक ही समानतर रेखाओं के बीच स्थित त्रिभुजों के क्षित्रफल समान होते हैं किसी त्रिभुज का क्षित्रफल उसके आधार और लंब के गुणनफल का आधा होता है एक ही आधार या बराबर आधारों परिस्थित समान क्षित्रफल वाले त्रिभुज एक ही समानतर रेखाओं के बीच स्थित्थ होते हैं एक त्रिभुज की माधिका उसे बराबर क्षित्रफल वाले दो त्रिभुजों में बाणती है एक ही आधार या बराबर आधारों परिस्थित समान क्षित्रफल वाले समानतर चत्रफुज एक ही समानतर रेखाओं के बीच स्थित्थ होते हैं